हेलो प्रेंच विलकम इनमाई यूटीब चैनल आज हम अपना लास्ट पार्ट जो हमारा बचा हुआ था एंड़ोक्राइट सिस्ट्रम का वह करेंगे जो हमारा यूनिट रहागी थी एंडोक्राइन सिस्ट्रम की वो आज मैं आपको कम्प्लीट करवाऊंगी एंडोक्राइन सिस्ट्रम यह इंपोर्टन यूनिट है पेपर के व्यू से इसमें काफी कोईशन्स पूछा जाते हैं काफी ग्लेंट के बारे में पूछा जाता है तो आज वह हम कॉंटिन्यू करेंगे ठीक है आपको पहले दो वीडियो का जो मैंने इंके चैप्टर्स का एंडोक्राइन सिस्ट्रम की है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगे उनका वहां से देखे न और बाकी प्ले लिस्ट में जाके वी मेरी आप देख सकते हो ठीक है यह हमारी लिस्ट है एंडोक्राइन ग्लेंट होते हैं यह हमने पहले 6 ग्लेंट की वीडियो मैंने अप्लोड कर चुकी हूँ दो पहली वीडियो में हमने पिट्ट्री ग्लेंट करी थी और बाकी में हमने यह सारे ग्लेंट के बारे में पढ़ा था ठीक है हाइपोथालमिस भी हो गया पिट्री ग्लेंट भी हो गया पाइनल थाइरोड पैराथाइरोड थाइमस ग्लेंट हो चुक है आज हम करेंगे इस वीडियो में endernal gland, pancreas gland, ovaries और testis के बारे में हम बात करेंगे तो जिसने पिछली वीडियो नहीं देखी है, जिसने इस chapter नहीं देखा है, वो देख ले ना, मैं description में link देदूंगे आपको ठीक है, वहाँ से आप यह unit complete कर सकते हैं, अच्छे से आपको बिल्कुल notes, deeply notes हैं, इसके भार आपको कुछ भी लिखने की need नहीं पड़ेगी ठीक है, हम इसको continue करते हैं, अब endernal gland, pancreas, ovaries or testis in 4 के बारे में, ठीक है अडर्नल gland के बारे में पढ़ते हैं, अडर्नल gland को हम क्या बोलते हैं, सुप्रा-Renal gland भी बोलते हैं, सुप्रा-Renal gland supra का मतलब क्या होता है upper ठीक है renal का मतलब renal जहां भी आज मतलब kidney से related है ठीक है तो यह supra renal gland भी हम इसको बोलते हैं यह कहां कैसे होता present होता यह pair में pyramid इसकी shape होती है देखो यह shape दिख रही है आपको pyramid ऐसे shape होती है ठीक है it is located above the kidney kidney से उपर located होता है just kidney से उपर होता है in adults adrenal is about 5 cm long 3 cm wide यह size है यह आपके आगे competition में size यह सारी चीज़े आपकी पूछी जाती है ठीक है तो यह competition view से important होती है यह चीज़े weight कितना होता है इसका weight कितना होता है इसका 4 kg होता है ठीक है structure देखो यह pyramid shape है इसकी 3 layers है इसकी देखो यह देखो सबसे अंदर वाला है इसको हम क्या बोलते है adernal medulla adernal medulla हम इसको बोलते है जो अंदर वाला है ठीक है middle mid वाले को क्या बोलेंगे adernal cortex adernal cortex और outer capsule जो हमारा outer है उसको हम क्या बोलेंगे ठीक है इसको जो हम क्या बोलेंगे outer capsule बोलेंगे जब से बाहर है ठीक है तो जो हमारा सबसे भाहर वाला होती है जो outer capsule होती है वो किससे बनी होती है connective tissue से बनी होती है और जो बीच वाली adrenal cortex होता है ठीक है उसको क्या बोलते हैं वो किससे form होई होती है granular tissue से ठीक है formation by granular tissue और जो adrenal medulla वाली होती है वो किससे form होती है nervous fiber से nervous fiber से वो form होती है ठीक है आपने structure के बारे में बात करी अब इनकों हम एक एक को करके इसके जो बीच वाली जो होती है यह है यह जो बीच वाली होएगी हमारी बीच वाली इसको हम क्या बोलते है adrenal cortex बोलते है ठीक है adrenal cortex होती है वो थ्री लेयर से मिलके बनती है outer layer, middle layer, inner layer ठीक है outer layer, middle layer और inner layer से मिलके बनती है जो outer layer होती है उसको हम क्या बोलते है इसको हम क्या बोलते है जोना फैसुलेटा बोलते है यह इससे रिलीज होती है यह आपको सारे आगे मैं बताऊंगी मिन्यर नटयुकम क्या होता है गुलू, ठीक है यह गुलुको कौटिकोइट्स क्या होता है इसके बारे मैं आपको बताऊंगी आगे सारा आएगगा इसके बारे में पढ़ाएंगे हम ठीक है और inner layer होती है वो किसे बनती है जोना रेटुकलोरा से बनती है टीक है और यह कि essential gland और life-saving gland क्यों बोलते हैं ठीक है यह आपका आता है question why adrenal gland called essential gland और life-saving gland important होता है यह competition में भी पूछा जाता है अगर जब हमारा BP increase हो जाता है blood pressure हमारा जब increase हो जाता है तो यह adrenal gland हमारा active हो जाता है stress को हमारे कम करने के लिए stress condition में stress को कम करने के लिए BP decrease करने के लिए तो इसलिए हमारा essential gland हम इसको बोलते है यह adrenal gland पेपर में पुछा जाता है important है यह adrenal gland अच्छे से कर लेना इसको ठीक है adrenal cortex है वो release करते है कोटिको स्ट्रोइट्स हार्मोन कोटिको स्ट्रोइट्स हार्मोन एड़नल जो क्या करती है यह कोटिको स्ट्रोइट्स हार्मोन रिलीज करते हैं वह इन आपको बताया ग्रेनूलोसा जो इसके बारे में बताया था कि यह रिलीज करती है यह सारी यह फैस्ट्रोइटा इससे क्या होता है इनका ठीक है इनका कॉम्बिनेशन होता है इसके जगह आप क्या लिख सकते हो जोन रेटिकलोर अभी लिख सकते हो ठीक है तो यह वह किसके जो कोको स्ट्रोइक्स हार्मों को रिलीज करता है डर्नल कोटेक्स वह bew स्ट्रोइट्स हार्मों है किसे मिलके बनता है जो pretending को इस और अपर वाली के चीज होगी जो मैं आपको बसायरते आगे बताऊंगी तो तो अब हम एक-एक को इसको पढ़ेंगे जिससे हमारा कोटिकोस्ट्रोइड हार्मोन बनता है ठीक है जो अधरनल कोटेक्स रिलीज करती है जब से पहले हम पढ़ते हैं गुलुकोकोटिक कोईट्स ठीक है इंक्रीज ब्लड गुलुकोस लेवल को इंक्रीज करने में काम आता है ठीक है इंक्रीज ब्लड गुलुकोस लेवल को को ॉसको जो में इंक्रीज करने के य हम आता है ठीक है function देखते हैं हम glucocorticoids का क्या होता है metabolic function में आता है काम immune function में काम आता है metabolic function में क्या से काम आता है glucocorticoids stimulate fat and protein catabolism catabolism क्या होता है breakdown glycosylysis and release of fatty acid and glucose into the blood immune function excessive level of glucocorticoids inhibit inflammation by decreasing the release of inflammatory chemical जैसे हमें मदुमक्षी कार जाती है तो हमारा जो glucocorticoids होता है वो क्या काम करता है उसका जो infection है उसको decrease कर देता है inflammation जो हूरी है उसकी उसको decrease कर देता है तो यह ऐसे काम करता है ठीक है और यह drug use of glucocorticoid drugs it decrease the excess यही में इसका function है excess inflammatory process symptom of many chronic inflammatory disorders such as rheumatic और allergic response ठीक है जो उपर बताया है मैंने एक्जामपल देया मदुमक्षी वाला तो वैसे ही है इसका यूज़ ड्रग में यूज़ करत होता है ठीक है next हम करते है mineral corticoids हम किस चीज़ की बात कर रहे है जो हमारा adrenal cortex release करता है hormone corticoid उसके जो corticoid है जो hormone जो release करता है adrenal cortex हो किस-किस से मिलके बना है हमने पहले कर लिया glycococicoids के बारे में बात किया अब हम mineral और corticoids के बारे में बात करेंगे ठीक है हमारे सोडियम को एनने को तो हमारा उससे मेंटेन भी पी रहेगा इंक्रीज वाटर री अब्जॉप्शन ठीक है और के पोजिटिव एक्सक्रीशन होईगा ठीक है अब देखते हैं रेगुलेशन कैसे करते हैं मिन्डल को बहुत मॉस्ट मॉस्ट इंपोर्टेंट है यह मॉस हमारा मिन्डल कोटिकोईट है कैसे हमारा जो हमारा बीपी को कंट्रोल करता है सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट है बहुत इंपोर्टेंट है यह टॉपिक ठीक है अच्छे से आना च्छी है आपको यह हमारा जो कैसे सोडियम को हमारा बीपी को कंट्रोल करता है हम उसको रास भी बोलते हैं, the ranine angiotensin mechanism, ठीक है, क्या होता है, when BP will decrease, जब BP decrease हो जाता है हमारा, then kidney secrete, baroreceptor and JG cell, then JG cell secrete ranine enzyme, जब BP हमारा decrease है, तो kidney secrete करते है, baroreceptor करेगी, आपसे भी पूछ सकते हैं, baroreceptor का काम क्या होता है, ऐसे question भी आ सकते है, ठीक है, baroreceptor क्या होता है, baroreceptor के बारे में वर्क काम करो, तो baroreceptor किसके काम आता है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है, तो इसी create करते है kidney, ठीक है, JG cell, then JG cell जो होते हैं, उसे create करते है, ranine enzyme, ठीक है, जो फिर ये ranine enzyme होता है, ये हमारे liver में जाता है, ठीक है, किस के थू जाता है, blood circulation के थू जाता है, और जो liver होता है, उसके पास क्या होता है, angiotensin enzyme होता है, ठीक है, angiotensin enzyme होता है, जो ranine enzyme liver के अंदर आया है, उसमें angiotensin nosin ने convert कर दिया, angiotensin nosin 1 में कर दिया, ठीक है, हमारे देखो, ranine enzyme, then ranine enzyme going to the liver, ranine enzyme liver में गया, लीवर के पास पहले क्या था, angiotensin enzyme था, ठीक है, तो ranine enzyme जब लीवर के अंदर गया, तो angiotensin ने उसको क्या कर दिया, angiotensin 1 में convert कर दिया, ठीक है, then this angiotensin 1 going to liver, लीवर में गया, इसके circulation के थुरू, then lungs have angiotensin converting enzyme, लंग्स के पास क्या था, हमारा angiotensin converting enzyme था, ठीक है, तो इसने convert कर दिया, angiotensin 1 को into angiotensin 2 में, ठीक है, then stimulating adrenal gland, ठीक है, then फिर क्या हो गया, जैसे इस angiotensin 2 में convert हुआ है, stimulate हो गया, adrenal gland, and under gland stimulate aldosterone, जिसको क्या है, mineral koits को काम का है, Na plus H2O की reabsorption करना, मैंने उपर बता है न, Na की reabsorption और water की reabsorption करते हैं, तो reabsorption होगी, Na की और H2O की, ठीक है, then again BP भी increase, और BP क्या हो जाएगा, फिर से increase, तो ऐसे हमारा ये mineral koits work करता है, हमारे BP को maintain करने में, भहत important है, ये अच्छे से कर लेना, ठीक है, इसको पढ़ोगे आपको, अच्छे से समझा देगा क्या लिख रखे, आप अपने आप अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है, तो हमारा ये हो गए mineral koatikoids, ठीक है, नेक्स लास्ट आते है हमारा gonadocoticoids, ठीक है, जो हमारा corticosteroid hormone है, जो मारा internal cortex release करता है, उसको लास्ट जो composition है, वो है, gonadocoticoids, it is mainly present in male, आपने सुना भी होगा, ठीक है, but also present in female में भी present होता है, function of androsans, ठीक है, in male's androsans stimulate during puberty for development of pubic and axillary hair, ये जो हमारी puberty age होती है, उसमें ये active होता है, male में, और किस चीज़ के काम आता है, pubic and axillary hair के development में काम आता है, in women it is produced after menopause, जब menopause हो जाती है, women में, when ovary and astrosans are no longer produced, जब ovary, हमारे astrosan hormone होता है, वो produce नहीं करती, तो menopause के बाद androsan hormone produce होता है, तो हमारा ये पूरा हो गए, अब adrenal cortex, जो हमारी middle layer थी structure था ना, आपको बताया ये, देखो, हमारी क्या होती है, outer capsule, बीच वाली, adrenal cortex और बिल्कुल अंदर वाली, adrenal medulla, ठीक है, हमने बीच वाली पढ़ ली, adrenal cortex, ठीक है, अब हम next पढ़ते है, adrenal inner medulla, सबसे अंदर वाली, ठीक है, adrenal inner medulla के बारे में पढ़ेंगे, जो adrenal medulla है, वो release करती है, जो hormone release करती है, उसको क्या बोलते हैं, catty clomins, ठीक है, catty clomins जो होती है, वो किस-किस से combination से मेली बनी होती है, apifrine, non-apifrine और dopamina, ठीक है, जैसे हमारी मैंने आपको बताया था, adrenal cortex, हमारी जो तीन चीजों से बन दी थी, cortical steroid, hormone release करती है, तो तीन चीजों से बनता था ने, ये भी तीन चीजों से बनती, apifrine, non-apifrine और dopamina, ठीक है, main function देखने, apifrine और non-apifrine का, increase करती है, hurt rate को, increase BP, pupil dilation, जो हमारा आइज में होता है, pupil dilation, reduce blood flow of uninary, ठीक है, bronchodilation, increased respiration rate, reduce GI secretion and GI flow, ठीक है, और जो हमारा dopamina होता है, ये इतना यूज नहीं होता, तो हमें इसके बाद, इसमें आपका नहीं पुछ जाता है, इसकी कोई ज़्यादा हमारे body में यूज नहीं होता है, ठीक है, तो इसका main apifrine और non-apifrine का main ये work होता है, function होता है, ठीक है, तो हमारा ये complete हो गया, adrenal gland, outer capsule तो outer capsule में उसका क्या function होता है, ठीक है, main हमारा ये थे, ठीक है, main इसमें से भी आपका mineral corticoids था, रास वाला, BP maintain करने वाला, baroreceptor वाला, वो अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है, अब हम next gland करते हैं, pancreas, pancreas को हम sweat gland भी बोलते हैं, pancreas को mixed gland भी बोलते हैं, mixed gland के बोलते हैं, endocrine और exocrine दोनों के function करती है, और इसका क्या होता है, 12.5 cm long और 2.5 cm ठीक होती है, consist करते है, head, body, tail, located in the curve of dudanum, ठीक है, dudanum के जो curve होता है, उसमें ये located होती है, जैसे देखो, ये diagram में आपको दिखाती है, ये dudanum है, ये हमारा, ये जो बीच में है, ये क्या है, हमारी pancreas है, ये pancreas है, ये dudanum है, ठीक है, अब इसके type of cell देखते हैं, acinal cell और eyelet cell होती है, acinal cell के होती है, ये found होता है, body part of pancreas में, body part देखो, कैसे ये pancreas का पुरा है, ये pancreas का structure है, पुरा, तो ये देखो, ये हमारी क्या है, ये तीन उसमें divide है, ठीक है, ये तीन, ये head, ये head, ये body, ये tail, तो ये हमारे body part में, ये जो है, इसमें present होती है, इसमें present होती है, ठीक है, found in body part of pancreas, found 98, 98% तक ये ही होता है, secret pancreatic juice, अब करते हैं, आइलेट की बात, ठीक है, तो ये हमारा tail part में होता है, pancreas के, हमारा ये tail, tail part है, tail part में present होता है, ये body part में था, acinal cell और tail part में, inlet cell present है, अब ये आगे, divide है, alpha cell, beta cell, delta cell, और, किसमे cell है, polypeptide cell, pp cell, ठीक है, alpha cell जो होते हैं, वो क्या होता है, 15-20% found होते हैं, इसमें, highlight जो मारा है, ये इन चीज़े, cell से मिलके बनता है, ठीक है, 15-20% क्या होते हैं, highlight में, alpha cell होते हैं, beta cell होते हैं, 70% और delta cell होते हैं, 5-10% और pp polypeptides होते हैं, 1-2%, ठीक है, secret ये क्या करते हैं, alpha cell, silk secret, glucogen, hormone, beta cell करते हैं, insulin को secret, delta cell करते हैं, smatostrin, और pp cell, polypeptide, secret करते हैं, ठीक है, हमारा last gland आता है, वो आता है, अमारे gonads, ovryzot, testis, ठीक है, gonads बोलते हैं, ovryzot testis, ovry male sex hormone, testis male, sorry, female sex hormone, ovry testis male sex hormone, ovry secret करते हैं, two hormone, estrogen और progesterogen, estrogen, estrogen is responsible for maturation of the reproductive organism, तो आपने 12th, 11th, 12th में पढ़ा होगा, ठीक है, estrogen increase at the time of puberty, and causes the growth of uterus and vagina, estrogen and estrogen are responsible, for the development of breast, and for the uterine cycle, menstrual cycle, जिसको बोलते हैं, ठीक है, progesterone का क्या होता, it is female hormone, secreted by corpus luteum, after ovulation के पास, जो हमारा corpus luteum होता है, during the second half, of the menstrual cycle, means 14th damage, हमारा corpus luteum, जो हमारा secret होता है, ठीक है, testis, testis की location के होता है, इने एक्स्ट्रा abdominal skin pouch, called scrotum, scrotum, ठीक है, testis secret, testosterone hormone, it belongs, testosterone का क्या होता है, it belongs, the family of the androgens, which are steroid hormone producing, mesoclon effect, ठीक है, आज हमारा complete हो गया, हमारी unit थी, जो endocrine system वाली, ठीक है, half से भी जादा, मेरी दो वीडियो में अप्लोड करी है, पहले वीडियो मैंने इंट्रोड़क्शन, और प्यूटर ग्लैंड के बारे में बताया था, जो बाकी थे, छेंग ग्लैंड मैंने, जो आज़े वीडियो में बताया था, दोनों को वीडियो का लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहां से देख ले ना, जब भी आपको ये वीडियो समझ में आएगी, कि मैंने आगे क्यों कर आगे कैसे करवाया, आप जब तक इंट्रोडक्शन और वह नहीं देख गए तो ये समझ नहीं आएगी, ठीक है, एंडोक्राइन सिस्ट्रम वाली यूनिट इंपोर्टेंट है, तो इसको अच्छे से कर ले ना, तो इसको अच्छे से कर ले ना, ठेंक यू, अब में लेंगे नेक्स यूडियो में,